नमस्कार, मैं हूं शिवम, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे इस खास कार्यक्रम में, जिस कार्यक्रम में मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि इस वक्त 2024 के लिए कैसे गुणा गणित बन रहा है। मैं आज अपने इस कार्यक्रम में आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि ओबीसी वोट बैंक क्यों राज्य दर राज्य महत्वपूर्ण हो गया है। इसको भी डिकोड करने की कोशिश करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी कैसे इस वोट बैंक के सहारे चुनावी वैतरणी को पार करती रही और अलग-अलग राज्यों में इसका क्या गणित है। आज जिस राज्य की मैं बात करने वाला हूं ओबीसी पॉलिटिक्स के लिहाज से, वो उत्तर प्रदेश है। 80 लोकसभा सीटें हैं इस प्रदेश में और इस प्रदेश में जो जीतता है उसका माहौल जाहिर सी बात है कि पूरे देश में बन जाता है। अभी कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी यहां पर मजबूत है। 14 और 19 के चुनाव में यहां पर एक सामाजिक न्याय का मुद्दा उठा और इसी सामाजिक न्याय के मुद्दे को उठाकर बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी ने भी अपना आधार बनाया, अपना विस्तार किया और सरकारें बनाई। लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव में यह सामाजिक मुद्दा कितना महत्वपूर्ण है। लंबे समय से यह माना जाता रहा है कि सामाजिक न्याय का मुद्दा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और बीजेपी के हिंदुत्व के एजेंडे की एक मुनासिब काट है। इसके भरोसे के पीछे वजह यह थी कि संघ के राम जन्मभूमि आंदोलन का केंद्र होने के बावजूद भी उत्तर प्रदेश में सामाजिक न्याय की विचारधारा से प्रेरित निचली जातियों के ध्रुवीकरण के चलते बीजेपी साल 2002 से निरंतर कमजोर होती गई, कभी मजबूत नहीं हो पाई। लेकिन 2014 में उसने अपना दल और दूसरी जो पार्टियां थी उनके साथ एक गठबंधन किया, ओबीसी पार्टियों के साथ गठबंधन किया, चुनाव लड़ा। नतीजे आप जानते हैं, अभूतपूर्व जीत मिली उसको। उसके नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन ने लोकसभा की 80 सीटों में से 73 सीटें जीत ली 2014 में। मोदी समर्थक दक्षिणपंथी विश्लेषक 2014 के लोकसभा चुनाव और फिर 2017 के प्रदेश विधानसभा चुनाव, जिसमें योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बने, उसमें जीत का कारण मोदी लहर मानते हैं। लेकिन आप अगर इसको गहराई से समझने की कोशिश करेंगे तो इसमें जीत का कारण था ओबीसी जातियों का विकेंद्रीकरण, यानी ओबीसी की वो जातियां जो बसपा और सपा से टूटकर बीजेपी में चली। उत्तर प्रदेश में बीजेपी ने गैर यादव ओबीसी और गैर जाटव दलितों को सफलता के साथ अपने पाले में किया और इस बार 2024 का जो चुनाव होना है वो और ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इस चुनाव को लेकर जो उम्मीदवारों की सूची आनी है उसमें ओबीसी की भूमिका क्या रहेगी, ये सबकी नजर में है। आपको याद होगा कि जब बीजेपी इलेक्शन में थी तो उसने ओबीसी के खूब उम्मीदवार मैदान में उतारे थे। ब्राह्मणवादी पार्टी के प्रति गैर यादव ओबीसी और गैर जाटव दलितों का आकर्षण पहचान की राजनीति की फॉल्ट लाइन की ओर इशारा कर। अगर आप इसको गहराई से देखेंगे, समझें, उत्तर प्रदेश में गैर यादव ओबीसी जातियां संख्या बल के हिसाब से निर्णायक हैं, वो बना भी सकती हैं, वो बिगाड़ भी सकती हैं। बीबीसी ने एक रिपोर्ट पब्लिश की थी और इस रिपोर्ट में उसने यह दावा किया था कि उत्तर प्रदेश में गैर यादव ओबीसी मतदाता करीब करीब 35% से ज्यादा हैं। पिछले एक दशक में बीजेपी ने इन जातियों के बीच गहरी पैठ बनाई है, मजबूती से इनके बीच दखल बढ़ाया है, जिसमें अपना दल, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी और निषाद पार्टी जैसी पार्टियों के साथ गठबंधन किया और इनको मुख्य रूप से ओबीसी पार्टी माना जाता है, तो इनके साथ गठबंधन करके इस वोट बैंक में सेंध लगाई।
अगर आप पिछले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को देखें तो उस फॉल्ट लाइन को समझने की कोशिश में बीजेपी के साथ गैर यादव ओबीसी जातियों के मिल के काम करना तभी संभव हो पाया जब कुर्मी, मौर्य, कश्यप, गड़ेरिया, राजभर, चौहान, जायसवाल, निषाद और पटेल समुदाय के नेताओं और बुद्धिजीवियों ने बीजेपी को समर्थन किया। और इनके मन में जब आप जानना चाहेंगे तो ये समझ आता है कि वो कौन से कारण हैं जिनकी वजह से ये बीजेपी के करीब चली गई। ये सारी जातियां जिनका मैंने जिक्र, ऐसे ही नहीं चली गई कि हवा में इलेक्शन हुआ और चली गई। उत्तर प्रदेश में गैर यादव ओबीसी जातियां मुख्य तौर पर दस्तकार। उत्तर प्रदेश में इन जातियों में राजनीतिक और सामाजिक चेतना के निर्माण में बहुजन समाज पार्टी के उभार की एक बड़ी भूमिका रही अतीत में, और उस उभार के बाद इन जातियों ने भी अपने अपने नायकों को तलाशना शुरू किया। हर जाति ने अपने अपना एक नायक तलाशा और उसके पीछे चलने की कोशिश की। उत्तर प्रदेश में यादवों ने हिंदू भगवान कृष्ण में अपने नायक को पाया और ऐसा करते हुए कृष्ण के स्वभाव को अपनाया। वहीं अगर कुर्मियों की आप बात करें, जो गंगवार, पटेल, सचान, कटियार, निरंजन, कनौजिया लिखते हैं अपने नाम के आगे, इन्होंने सत्रहवीं शताब्दी के मराठा राजा शिवाजी और शाहू को अपना नायक माना, उसमें अपने नायक को तलाशा। और ओबीसी मल्ला जाति ने रामायण की कथा में राम को सरयू पार कराने वाले केवट को अपना नायक माना, उसमें अपना नायक खोज लिया। बीजेपी ने इन सभी नायकों को वरीयता दी। ये बात बड़ी दिलचस्प है कि ओबीसी मौर्य और कुशवाहा ने पौराणिक पात्रों में नहीं बल्कि ऐतिहासिक पात्रों में अपने नायक खोजे। कुछ जातियों ने पौराणिक पात्रों में खोजे, लेकिन इन लोगों ने अपनी पहचान पहले बुद्ध के साथ जोड़ी, चंद्रगुप्त मौर्य के साथ जोड़ी, अशोक से मिलाई और फिर अपनी परंपरा के तार 19वीं शताब्दी के समाज सुधारक ज्योतिराव फुले से जोड़। हालांकि इन जातियों की जो सामाजिक चेतना है वो बड़ी तेजी से विकसित हुई, बड़ी तेजी से इसमें उभार पैदा हुआ, लेकिन नायकों का विभाजन उनकी राजनीतिक समझदारी पर भी पड़ा, जो आप इलेक्शन का अगर पैटर्न देखेंगे तो पैटर्न में भी रिफ्लेक्ट होता है। अब तक तमाम कोशिशों के बावजूद ये ओबीसी जातियां एक साथ नहीं आ, आ सकी। जिन्होंने नायकों को साथ दिया उनके साथ चली। इसमें कई राजनीतिक और सामाजिक असहमतियां विद्यमान हैं इन ओबीसी जातियों। तो जितनी आसानी से आप ओबीसी बोल देते हैं ऐसा नहीं है, हर हर जाति का एक गणित। मौर्य बुद्ध को आदर्श मानते हैं और इनके चलते इनमें शिक्षा और चेतना का विकास हुआ और ये मांस या मदिरा के कारोबार में नहीं लगे। परिणाम यह हुआ कि मौर्य खुद को राजनीतिक तौर पर हाशिए पर महसूस करने लगे। वंचित होने की इसी भावना ने उन्हें पहले तो बसपा के आंदोलन के साथ चलने के लिए मजबूर कर दिया और फिर 2012 में इन्होंने समाजवादी पार्टी का साथ दिया। 2017 के विधानसभा चुनाव में अचानक से चीजें बदली और ये भारतीय जनता पार्टी में चले गए, क्योंकि केशव प्रसाद मौर्य यहां पर मजबूत साख के साथ पहुंचे थे और इसके चलते केशव प्रसाद मौर्य ने उनकी नुमाइंदगी की और गैर यादव ओबीसी जातियों को यह लगा कि उनके पास एक गैर यादव ओबीसी मुख्यमंत्री देखने का बड़ा मौका है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और इसलिए सबने बीजेपी को 2017 में वोट कर। इसके बाद हालात और तब्दील होने शुरू हुए। 17 के बाद उन्नीस का चुनाव आया। दोनों चुनाव में मौर्य समाज जो था वो बीजेपी के संग गया। यादव और मौर्य जातियां आमतौर पर माना जाता है कि दो विपरीत ध्रुवी जातियां। राजनीतिक तौर पर यादव हिंदुत्व और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के खिलाफ नजर आते हैं, तो उनमें हिंदू होने की भावना मौर्यों से कहीं ज्यादा है। तो भी अगर यादवों की बात करें तो यादवों के पास अच्छा खासा राजनीतिक दल है, जबकि मौर्य इस हद तक अपने को संगठित नहीं कर पाए। इस वजह से मौर्य एक तरीके से इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में भी रहते हैं। गैर यादव ओबीसी जाति में मौर्य जितना आरएसएस और ब्राह्मणवाद विरोधी और कोई नहीं है, लेकिन राजनीतिक भागीदारी की चाहत ने इन्हें 2017 और 2019 में बीजेपी और संघ के करीब ला दिया। हालांकि ये बीजेपी के विरोधी हैं, लेकिन सत्ता की चाहत, कुर्सी की चाहत। इसी तरह का काम बीजेपी ने पटेल जाति के बीच भी किया। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के नेता और देश के पहले गृह मंत्री वल्लभ भाई पटेल के साथ कांग्रेस पार्टी की काल्पनिक नाइंसाफी की कहानी गढ़ी गई और इसको पटेल समाज के भीतर डाला गया। कई सारे सामाजिक कार्यकर्ता जो पटेलों के बीच काम करते हैं वो आपको ये बताएंगे, उनका रिसर्च ये कहता है कि गुजरात में जब पटेल की मूर्ति लगवाई जा रही थी तब बीजेपी और अपना दल के कार्यकर्ताओं ने पटेल बहुल गांव में प्रतिमा में लगाने के लिए लोहा मांगने का एक अभियान चलाया था। हर पटेल के गांव में ये लोग जाते थे। फिलहाल इन गांव में बीजेपी और अपना दल पटेल की जयंती भी मनाते हैं धूमधाम से। ये कहा जाता है कि पटेल को एकजुट करने के लिए वल्लभ भाई पटेल की एक बड़ी भूमिका है। पटेल समाज का धार्मिक और शुद्धतावादी व्यवहार भी बीजेपी की विचारधारा से मेल खाता है, तो ये एक माइंडसेट का भी बात है। ये लोग मांसाहार और शराब से थोड़ा सा दूर रहते हैं और शादियों में अखंड रामायण और कृष्ण कीर्तन जैसे अनुष्ठान भी आमतौर पर देखे जाते हैं इनकी शादियों में, जिससे कि ये थोड़ा सा बीजेपी के विचारधारा से खुद कनेक्ट कर। पटेल समाज की राजनीतिक किंवदंतियों में उनके प्रति राजनीतिक नाइंसाफी की एक और कहानी बार बार दोहराई जाती है, और वो कहानी यह है कि उत्तर प्रदेश के फूलपुर में 1980 के दशक में रामपूजन पटेल एक कद्दावर नेता हुआ करते थे। ध्यान से सुनिए आप। वीपी सिंह इस सरकार में वो खाद्य आपूर्ति राज्य मंत्री बने और फिर उन्हें राज्य में जनता दल का प्रदेश अध्यक्ष बना दिया गया। बाद में अपना दल और बीजेपी ने यह प्रचार करना शुरू कर दिया कि मुलायम सिंह और काशीराम के एक साथ आने के बाद राम पूजन के साथ भेदभाव किया गया। इस किंवदंती के अनुसार मुलायम सिंह रामपूजन को पार्टी कार्यालय में घुसने तक नहीं देते और यह बात, यह कहानी पटेलों के दिमाग में बैठ। उत्तर प्रदेश में पटेल समाज की एक अलग राजनीतिक दावेदारी में अपना दल के संस्थापक सोनेलाल पटेल की भी बड़ी भूमिका है। हालांकि अब ये दो खेमों में बट गई है पार्टी उनका। अपना दल की स्थापना करने से पहले सोनेलाल पटेल बसपा में थे और तब रंग बहादुर पटेल बसपा के प्रदेश अध्यक्ष हुआ करते थे। सोनेलाल ने पटेल समाज में जातिगत चेतना का विकास किया। अपना दल का जब से बीजेपी के साथ गठबंधन हुआ है, सोनेलाल पटेल की बेटी अनुप्रिया पटेल केंद्र में मंत्री बनी हुई है, उनको हटाया नहीं। पटेलों के भीतर यह बात गहराई से बैठ गई है कि बीजेपी की बदौलत ही उसे एक मजबूत हैसियत हासिल हुई।
अगर बीजेपी नहीं आती तो उनको हैसियत नहीं मिलती, वो जो अभी मिली हुई है। इसके अलावा कश्यप, निषाद, गड़ेरिया, राजभर, चौहान और जायसवाल, जिनका मैंने जिक्र किया, जो, जो जातियां हैं, वो बीजेपी ने रामायण और दूसरी हिंदी कथाओं के छंद परंपराओं के साथ गूंथ कर एक ऐसी माला तैयार कर ली जो सामाजिक न्याय की उसी मांग को ध्वस्त कर देती है जिसका पहला ही लक्ष्य है कि ब्राह्मणवादी ऊंच नीच से मुक्त होकर बराबरी वाले समाज का निर्माण करना जरूरी है। ये बीजेपी इस माला को गूंथने में कामयाब हो गई। चौरसिया समाज की अगर हम बात करें तो चौरसिया समाज दो भागों में विभाजित है। अगर आप पूर्वांचल की ओर जाएंगे तो यहाँ पर चौरसिया राजनीतिक रूप से सक्रिय है और अगर आप कानपुर और बुंदेलखंड के चौरसिया की बात करेंगे तो वो आर्थिक रूप से समृद्ध। ये तमौली होते हैं और पहले अपने नाम के साथ नाग भी लिखते हैं और खुद को नागवंशी बताते हैं और हिंदू भगवान शिव के उपासक माने जाते हैं चौरसिया। इनके घरों में एक छोटा ही सही पर आपको शंकर का मंदिर जरूर मिलेगा। पूर्वांचल में इनके पास जमीन कम है, लेकिन अगर आप कानपुर और बुंदेलखंड के रीजन में जाएंगे तो इनके पास ठीक ठाक जमीन है। ये मजबूत लोग माने जाते हैं इस इलाके में। हाल के सालों में अगर आप देखेंगे पॉलिटिकली तो चौरसियाओं में भी अन्य जातियों की देखा देखी अपने नायक को खोजने की एक दिलचस्पी पैदा हुई। अब नाग पंचमी जैसे त्योहारों को ये लोग बढ़ चढ़ के मनाने लगे। अन्य जातियों की तरह ही छुआछूत की समस्या का सामना इस जाति को नहीं करना पड़ा था। ये इनके साथ एक प्लस पॉइंट है और इनका ब्राह्मणों के घरों में आना जाना शुरू से रहा है। साथ ही हिंदू रीति रिवाजों में पान के पत्तों का बड़ा महत्व होता है और इनका यानी चौरसिया जाति का इस पेशे पे एकाधिकार इन्हें बृहद हिंदू पहचान के करीब ले जाता है और इसी ने इन्हें स्वाभाविक रूप से बीजेपी के करीब ला दिया, यानी जो आप समझ सकते हैं। इसके अलावा चौरसियाओं की सबसे ज्यादा आबादी जो है वो बनारस में आपको मिलेगी, जहां से मोदी और चौरसिया उपनामों का प्रयोग करते हैं। मोदी उपनाम के चलते नरेंद्र मोदी को ये अपनी जाति का ही समझते हैं, यानी चौरसिया और मोदी का जो कनेक्शन है वो इसकी वजह से हो जाता है कि कुछ चौरसिया मोदी भी देखते हैं। लंबे समय तक गड़ेरिया समाज को बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी का वोटर माना जाता रहा। ये लोग इन लोगों को वोट करते रहे। लेकिन अगर आप चौदह के बाद देखें तो इस दौरान गड़ेरिया समाज के कई नेता बीजेपी में शामिल हो गए। आगरा से बीजेपी के सांसद और केंद्रीय मंत्री एसपी सिंह बघेल समेत तीन बार समाजवादी पार्टी के लोकसभा सांसद रह चुके। 2010 से 14 तक वो बीएसपी के राज्यसभा सांसद थे। सारिका सिंह बघेल का अगर आप नाम लें तो राष्ट्रीय लोक दल के टिकट पर हाथरस से लोकसभा पहुंचने के बाद 2019 में बीजेपी में शामिल हो गई। तो बघेलों के बीच भी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी मजबूत पकड़ इस दौरान बनाई। गड़ेरिया समाज की तरह ही चौहानों को पाले में करने के लिए बीजेपी ने ऐतिहासिक नायक पृथ्वीराज चौहान का दामन थाम लिया। आपने एक फिल्म भी देखी होगी, अक्षय कुमार ने उसमें एक्टिंग की थी। बारहवीं शताब्दी के अफगान शासक मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के राजनीतिक संघर्ष की ऐतिहासिक और लोक गाथाओं को बीजेपी ने उत्तर प्रदेश के चौहानों को अपनी हिंदुत्व के उद्देश्यों से जोड़ने के लिए इस्तेमाल किया।
बीजेपी ने यहां पर भी एक तगड़ा माइंड गेम खेला, ये सोचते हुए कि वो कैसे गडरिया समाज को और चौहानों को अपने पाले में लाए। उत्तर प्रदेश में इसके बाद कश्यप धीवर जाति है। राज्य की ओबीसी जातियों में इनका हिस्सा लगभग साढ़े तीन प्रतिशत है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अगर आप जाएंगे तो यहां पर कहार, धीवर, कश्यप समेत सत्रह अति पिछड़ी जातियां धीवर जातियों से कनेक्टेड। कश्यप समाज का पश्चिमी उत्तर प्रदेश में खांडसारी या कोल्हू का कारोबार है, मिठाई बनाने का। लेकिन खांडसारी उद्योग में पूंजी की लागत ज्यादा होने से इस काम को कुछ प्रभुत्वशाली जातियां ने कब्जा लिया और कश्यप समाज के लोग इसी उद्योग में मजदूर बन गए, यानी जो मिठाई बनाने वाले लोग। खांडसारी उद्योग कुटीर है, लेकिन यह हमेशा सरकारी उपेक्षा का शिकार रहा। आर्थिक पिछड़ेपन की वजह से कश्यप समाज के युवा शैक्षणिक रूप से भी पिछड़े हुए हैं और जब से उत्तर प्रदेश में कुछ प्रमुख जातियों को पिछड़ी जाति में शामिल किया गया है, तब से यह समाज ये मांग कर रहा है कि ये राजनीतिक रूप से जो पिछड़ा है इसको किसी तरह से इसमें उभारा में उभारा जाए, ऊपर लाया जाए। कश्यप समाज की एक मांग जो एक लंबे समय से ये लोग उठाते रहे हैं वो ये है कि उसे अनुसूचित जाति में शामिल कर दिया जाए, जिससे कि इसको आरक्षण का ज्यादा फायदा मिले, क्योंकि वर्तमान में पिछड़ी जाति में रहते हुए कश्यप समाज को शैक्षणिक अवसर और रोजगार नहीं मिल पा रहा है, यानी आरक्षण का फायदा इनको नहीं मिल पा रहा है। राजनीतिक क्षेत्र में भी यही हाल इस समाज का है और कई दशकों से समाज आरक्षण की मांग उठा रहा है। कश्यप समाज की सत्रह अति पिछड़ी जातियों को अनुसूचित जाति में शामिल करने के लिए राज्य सरकारों ने कई बार कोशिश की, लेकिन कानूनी तौर पर यह पेच फंस गया और केंद्र से मंजूरी नहीं मिली। पहले भी कई बार कोशिश हुई, अगर आप चार पांच में देखेंगे तो मुलायम सिंह यादव ने इन जातियों को उत्तर प्रदेश में आरक्षण दिया, लेकिन उस पर हाईकोर्ट ने रोक लगा दी। और इसके बाद अखिलेश ने 2016 में यह प्रयास किया कि सत्रह अति पिछड़ी जातियों को अनुसूचित जाति में शामिल कर दिया जाए, यह आदेश दे दिया गया, लेकिन फिर से एक बार हाईकोर्ट ने रोक लगा दी। तो ये कोशिश पहले भी की जाती रही, तब से लगातार ये जातियां ये मांग करती रही। और जब भारतीय जनता पार्टी ने इनसे वादा किया तो इन्होंने ये सोचा कि केंद्र में अगर भारतीय जनता पार्टी आ जाएगी तो हो सकता है कि इनकी मांग पूरी हो जाए। और इसके बाद इन्होंने चौदह में नरेंद्र मोदी का समर्थन कर दिया। सरकार बनेगी तो उत्तर प्रदेश में जब चुनाव हुए तब फिर एक बार कश्यप समाज ने इनको समर्थन कर दिया उत्तर प्रदेश में बीजेपी को। तो इस तरह से ये जाति भी बीजेपी के साथ कनेक्ट हो गई। 2019 में योगी सरकार ने इन सभी जातियों को अनुसूचित जाति में शामिल किया, लेकिन एक बार फिर से उस दौरान हाईकोर्ट ने रोक लगा दी थी। कुछ दिनों पहले अगर आप उस समय की बात करें तो लखनऊ में कश्यप निषाद जातियों ने आरक्षण की मांग को लेकर एक सम्मेलन भी किया था। उत्तर प्रदेश में कश्यप समाज की अच्छी खासी आबादी है। आप अगर एक आंकड़ा देखें तो हर विधानसभा सीट पर बीस हजार से करीब पचास हजार और कुछ सीटें ऐसी हैं जहां पर साठ हजार वोट तक कश्यप समाज के हैं। माना जाता है कि कश्यप समाज की जातियों का रुख जिस भी पार्टी की तरफ हुआ वो सत्ता में जरूर पहुंचा। 2022 के उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में यही जातियां हार जीत तय करने के लिए निर्णायक साबित हुई और यह माना जाता है कि ये जातियां एक बार फिर से बीजेपी के साथ गई, अखिलेश बहुत तोड़ नहीं पाए। इसी तरह राजभर समाज को भी बीजेपी से उम्मीद है और वो उसे अनुसूचित जाति की सूची में स्थान दिलाने की मांग कर रहे हैं। प्रदेश में तकरीबन 80 सीटें ऐसी हैं विधानसभा की जिसमें इस समाज की बड़ी निर्णायक भूमिका है। 17 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने इस समाज का प्रतिनिधित्व करने वाली सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के साथ गठबंधन किया था। ओम प्रकाश राजभर के बारे में आप जानते होंगे, वो बीजेपी के साथ लड़े और उनका समर्थन एक तरीके से बीजेपी को हुआ और इसका फायदा बीजेपी को मिला लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी। इसके बाद जब आते हैं 22 के इलेक्शन में, तो 22 के इलेक्शन में भले ही ओम प्रकाश राजभर सपा के साथ थे, लेकिन ये कहा जाता है कि बीजेपी यहाँ पर डेंट करने में कामयाब हो गई। भारतीय जनता पार्टी ने समाज को ये बताया, ये एहसास कराया कि राजनीतिक तौर पर वो कितना ज़रूरी है, उनके प्रतिनिधित्व को जगह दी और इसकी वजह से कहीं ना कहीं राजभर समाज में एक, एक उम्मीद का संचार हुआ। 2014 के लोकसभा टिकट पर घोसी से हरिनारायण राजभर को सांसद बनाया गया। वहीं सबसे महत्वपूर्ण 17 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने राजभर समाज में मजबूत पकड़ रखने वाले अनिल राजभर को बनारस की शिवपुर विधानसभा से टिकट दिया था। आगे सरकार बनने पर उन्हें उत्तर प्रदेश सरकार में पिछड़ा वर्ग और दिव्यांगजन कल्याण मंत्री भी बनाया गया। तो ये भी भारतीय जनता पार्टी ने राजभर समाज के साथ किया। राजभर को राज्यसभा सांसद और 2019 के उपचुनाव में घोसी विधानसभा से विजय राजभर को विधायक बनाकर राजभर समाज को उसकी निष्ठा का बदला भारतीय जनता पार्टी ने दिया। लेकिन अब 24 के चुनाव में हालात थोड़े से बदल गए। कांग्रेस इन पर निगाह गड़ाए बैठी हुई। राजनीतिक प्रतिनिधित्व देने के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी ने महाराजा सुहेल देव राजभर के नाम से एक ट्रेन भी चलाई, एक डाक टिकट भी जारी किया। साथ ही बहराइच में सुहेलदेव राजभर की एक युद्धस्थली पर उनका मंदिर और कुठला झील को इस योद्धा के शौर्य और पराक्रम की स्मृतियों के तौर पर सजोने का काम भी शुरू किया भारतीय जनता पार्टी ने, ये सोचकर कि इससे थोड़ा सा फायदा होगा और ये लोग जाएंगे। 2014 के बाद से इस बिरादरी की भी नजदीकी बीजेपी के साथ बढ़ने लगी और अब 24 में आते आते नजदीकी कम हुई है क्योंकि बहुत गंगा में पानी बह गया है। बीजेपी ने निषाद, प्रजापति और जायसवाल जैसी जातियां जो हैं, गैर ओबीसी जातियां हैं, उनको भी सामाजिक और राजनीतिक प्रतिनिधित्व देकर एक बृहद ओबीसी एकता से दूर रखा। यह भी बीजेपी ने चाल चली। निषाद समाज ने सबसे पहले 2014 के लोकसभा चुनाव में अपनी राजनीतिक सक्रियता का प्रदर्शन किया और बीजेपी का साथ दिया। साथ देने की वजह से इस समाज का समाजवादी पार्टी और बसपा से एक तरीके से मोहभंग रहा, तो तेजी से एक जाति विशेष की ये पार्टी होकर रह गई थी। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी ने अपने राम वाले मुद्दे पर निषाद समाज को निषाद राज गुह की याद दिलाई। हिंदू धार्मिक मान्यता के अनुसार निषाद राज ने राम, लक्ष्मण और सीता के वनवास के वक्त उन्हें गंगा पार कराई थी, तो इस इस प्रसंग को खूब उछाला गया। साथ ही इस समाज के नए लोगों को पार्टी में शामिल किया गया, पदाधिकारी बनाया गया, चुनाव लड़ाया गया, प्रत्याशी बनाया गया। जिन पदों पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टियों ने सालों के बाद भी आ, उनको नहीं पहुंचने दिया, बीजेपी ने उन निषाद नेताओं को अपने यहाँ जगह दे दी, पदाधिकारी बना दिया। आज की तारीख में पिछड़ा वर्ग वित्त निगम का चेयरमैन से लेकर पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष तक इस पार्टी के या इस कम्युनिटी के लोग रहे हैं या हैं। तो इसकी वजह से निषाद वोट भी बीजेपी की तरफ शिफ्ट हुआ। इस बार माहौल बदल रहे हैं। हिंदुत्व विचारधारा के करीब माने जाने वाले प्रजापति समाज में भी बीजेपी ने व्यापक काम किया। राज्य में करीब दो प्रतिशत आबादी है प्रजापति जाति की और पारंपरिक तौर पर यह मिट्टी का सामान बनाने का काम करते हैं। इस समाज को बीजेपी सरकार की नीतियों का लाभ अक्सर मिलता रहा है। मिट्टी कला बोर्ड ने इनके लिए तीन लाख रुपए के कर्ज की योजना चलाई और इसके बाद इस समाज के उन लोगों ने जिन्होंने मिट्टी के पारंपरिक काम को छोड़ दिया था, उन्होंने भी चाक और इलेक्ट्रॉनिक भट्टी लगाने का काम शुरू कर दिया और इसकी वजह से ये भी एक तरीके से बीजेपी के साथ अलाइन हो गए, बीजेपी के साथ कनेक्ट हो गए। पंचायत और अन्य चुनावों में टिकट देने के साथ ही बीजेपी ने सरकारी बोर्डों और आयोगों में प्रजापति समाज के नेता कार्यकर्ताओं को जगह दी। पार्टी ने लोकेश प्रजापति को पिछड़ा वर्ग का उपाध्यक्ष बनाया, यानी उनको भी एक पद दिया, एक जिम्मेदारी दी और धर्म सिंह प्रजापति को मट्टी कला बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया था। ये सारी चीजें ये बता रही थी कि गैर यादव अन्य पिछड़ा जातियों में किस तरह से विघटन पैदा किया गया। एक जायसवाल जाति और है जो बीजेपी के साथ जुड़ी रही, बीजेपी का साथ इसके संबंध रहे। ओबीसी जातियों के मुकाबले इसका इतिहास काफी पुराना है बाकी जातियों के मुकाबले, और ये ओबीसी जाति साहू, गुप्ता, तेली, हलवाई, कलवार, कलार और अन्य का शहर की व्यापक मंडलियों पर कब्जा है जायसवालों का। शराब के व्यवसाय से जुड़े होने के कारण पूंजी की ताकत भी उसे हासिल है और उसे बीजेपी की नीतियों का फायदा भी मिलता है, बीजेपी की नीतियों के करीब भी ले जाती है। कारोबारी होने के साथ ही ये समाज बहुत धार्मिक है और अर्जुन देव को अपना कुल देवता मानता है। हालांकि बीजेपी की नोटबंदी और बाद में जीएसटी ने इसे काफी नुकसान पहुंचाया था। बीजेपी से इसका इसके बाद मोहभंग हुआ हो ऐसा नहीं। इस बार यह प्रयास किया जा रहा है कि मोहभंग किया जाए। उत्तर प्रदेश लोकसभा चुनाव के संबंध में लोकनीति सीएसडीएस ने 2009 और 14 के आंकड़ों पर एक रिपोर्ट थी और इसमें बताया कि प्रदेश की गैर यादव ओबीसी जातियों का बीजेपी की तरफ तेजी से जाना उसी वक्त शुरू हो गया। 9 में 20 प्रतिशत कुर्मी मतदाताओं ने बीजेपी को वोट किया था।
जबकि कांग्रेस, बसपा और सपा की बात करें तो 28 प्रतिशत, अठारह प्रतिशत और अठारह अठारह प्रतिशत वोट कुर्मी इनको मिले थे। चौदह में बीजेपी को तिरपन फीसदी, कांग्रेस, बसपा और सपा को सोलह, चार और सत्रह प्रतिशत वोट मिले। वहीं कुर्मी के अलावा जो बाकी ओबीसी जातियां हैं उनको 60 प्रतिशत मतदाताओं ने 2014 में बीजेपी का साथ दिया था। तो ये जो आंकड़े हैं ये बताते हैं कि 14 के बाद कैसे चीजें बदली और क्यों राहुल गांधी ओबीसी कर रहे हैं। इस चुनाव में भी गैर यादव ओबीसी जातियों का बीजेपी के साथ बने रहना तय नहीं लग रहा है और क्या ऐसा करते हुए बीजेपी को सत्ता से बाहर रखा जा सकता है, ये एक बड़ा सवाल। क्योंकि राहुल गांधी ने जो ओबीसी एकता की बात की है, ओबीसी जातियों में विकेंद्रीकरण को कम करने की कोशिश की है, उससे कितनी उसको कामयाबी मिलेगी ये जानना बहुत जरूरी है। और इसको जानने के लिए आपको कुछ और चीजें भी समझने की जरूरत है, जैसे अलग-अलग राज्यों में क्या स्थिति है। हम जरूर बताएंगे अपने कार्यक्रमों में। फिलहाल मुझे इजाज़त दीजिए, कार्यक्रम थोड़ा लंबा है लेकिन आपसे ये गुजारिश है कि आप इसको पूरा देखें। मुझे इजाज़त दें, देखते रहें the blunt media, like share और सब्सक्राइब जरूर करें।